Assalam O Alikum. Sindh Emergency Rescue Service 1122 SERS में जॉब की अनाउंसमेंट हो चुकी है। इसके लिए अगर हम तालीमी काबिलियत की बात की जाए तो अगर आपने कोई भी बैचलर्स की डिग्री या मास्टर्स की डिग्री या आपने कोई भी डिप्लोमा होल्डर्स या नर्सिंग की भी अगर आपने डिग्री की हुई है तब भी आप इन जॉब्स के लिए ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ जिन मेरे बहन भाइयों का डोमिसाइल सिंध का है वही इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स की बात की जाए तो 324 नंबर ऑफ सीट्स की अनाउंसमेंट की हुई है और इंशाल्लाह प्लेस ऑफ पोस्टिंग आप ही के शहर और आप ही के डिस्ट्रिक्ट में ही होगी। आपने किस तरीके से इनकी वेबसाइट को विजिट करना है, इनकी एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करना है और अप्लाई का प्रोसेस किस तरीके से होगा, ए टू जेड तक इंशाल्लाह इन्फॉर्मेशन आपको आज की इस वीडियो में देखने को मिलेगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक ईजिली पहुंच सके। सबसे पहले जो इनकी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है वो हम आप सबको अच्छे तरीके से ए टू जेड तक रीड करके बता दें ताकि आप जब खुद से भी एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करें और गो थ्रू करें तो आप सबको इतनी परेशानी ना फेस करनी पड़े। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हमने इनकी जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है वो डाउनलोड करके रखी हुई है। Applications are invited from the all the eligible in motivation and dynamic professional domicile in a Sindh province। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है जिनके पास हेमिंग सिर्फ सिंध का प्रोविंस डोमिसाइल है, सिर्फ वो इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और the the basic position are required to the extensive training, physical training जो कि आपकी चार से छः महीने की होगी इंशाल्लाह सिलेक्शन के बाद, जो को आपको भेजा जाएगा रेस्क्यू अकेडमी लाहौर में भेजा जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे इन्होंने साफ साफ मेंशन किया हुआ है कि females are encouraged to apply and giving preference. ठीक है, मतलब फीमेल्स इसमें लाजमी अप्लाई कर सकती हैं। ठीक है, मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट फर्स्ट की बात की जाए तो हमारे पास आ रहा है इमरजेंसी ऑफिसर जो कि पी पी एस सातवें स्केल की जॉब है। जहाँ भी आप पी पी एस या एस पी एस या एस पी भी एस एस पी भी देख लें तो आप समझ आया करें कि गवर्नमेंट जॉब से। नंबर ऑफ पोस्ट की बात की जाए तो ओनली दस पोजीशंस किसके लिए हैं, इमरजेंसी ऑफिसर के लिए है। Place of posting anywhere in Sindh province होगी। ठीक है, इसके लिए अगर आपने एम बी बी एस किया हुआ है या मास्टर्स इन इन हेल्थ या डिजास्टर मैनेजमेंट में किया हुआ है, three point C G P अगर आपकी लेस है तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और या फिर आपने बी मैकेनिकल या सिविल इंजीनियरिंग तीसरे डिवीजन सेकंड डिवीजन में भी अगर आपकी डिग्री क्लियर है और आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस वगैरह है और अगर आपकी जो एज है वो पच्चीस से पैंतीस साल के दरमियान है और उसके अलावा आपको management, rescue, rescue service, public health वगैरह का भी एक्सपीरियंस वगैरह काम करने आता है, तब आप इस जॉब के लिए ईजिली अप्लाई कर सकती हैं। ठीक है, दोनों ही मेल और फीमेल्स दोनों अप्लाई कर सकते हैं। डोमिसाइल इन्होंने साथ साथ मेंशन किया हुआ है, सिंध प्रोविंस वाली अप्लाई कर सकते हैं। नंबर सेकंड पे आ रहा है आईटी ऑफिसर की जॉब है जो कि पाँचवें स्केल की जॉब है। नंबर ऑफ पोस्ट दो हैं जो कि कराची के लिए ही है सिर्फ। जिन्होंने बी एस कंप्यूटर साइंस में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कोई भी इसके बराबर रिकग्नाइज्ड इदारे से डिग्री की हुई है और दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस है हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, डेटाबेस मैनेजमेंट का, और अगर आपकी एज बाईस से बत्तीस साल के दरमियान है तब भी आप इसमें ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे इन्होंने एक अच्छी चीज़ लिखी हुई है, Sindh emergency rescue double one double two, इनकी शॉर्ट फॉर्म, जो कि फ़ेज़ जो है ये छठा फेज़ है। ठीक है, ये आपको लाजमी पता होना चाहिए।
अच्छा, यहाँ पे आ रहे हैं शिफ्ट इंचार्ज की जॉब है जो कि पाँचवें स्केल की जॉब है। नंबर ऑफ पोस्ट तीस है। कराची के लिए बीस, हैदराबाद के लिए तीन, सक्खर के लिए दो, लाड़काना के लिए तीन, शहीद बेनज़ीराबाद जो कि नवाबशाह कहलाता है एक और मीरपुर खास के लिए एक। अगर आपने बी एस पैरामेडिक्स और पैरामेडिकल डिप्लोमा किया हुआ है या नर्सिंग का, और या फिर आपने डी ई सिविल या मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल का डिप्लोमा किया हुआ है ऑटोमेशन का, और आपके पास दो से दो साल का एक्सपीरियंस है, आपकी जो एज है वो बाईस से बत्तीस साल के दरमियान है, तब भी आप इसमें ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। फिर आ रहा है ट्रांसपोर्ट मेंटेनेंस इंचार्ज की जॉब है जो कि पाँचवें स्केल की जॉब है। नंबर ऑफ पोस्ट अट्ठारह है। कराची के लिए आठ, मीरपुर खास के लिए दो, हैदराबाद के लिए दो, लाड़काना के लिए दो, सक्खर के लिए दो, शहीद बेनज़ीराबाद नवाबशाह के लिए दो। <clears throat> डिप्लोमा अगर आपने कोई भी किया हुआ है ऑटोमोबाइल में, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का रिकग्नाइज्ड इदारे से, और आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है, और अगर आपकी एज बाईस से बत्तीस साल के दरमियान है और आपके पास सिंध प्रोविंस का डोमिसाइल है, तब आप इसमें ईजिली इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर आ रहा है lead fire rescue fire fighting officer की जॉब है जो कि पाँचवें स्केल की जॉब है। नंबर ऑफ पोस्ट टेन टेन है। कराची के लिए छः, हैदराबाद के लिए एक, सक्खर के लिए एक, मीरपुर खास के लिए एक और लाड़काना के लिए एक। अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ मैकेनिकल का या diploma in L E R from civil dancing international institute से और आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस, बाईस से बत्तीस साल के दरमियान अगर आपकी एज है, तब भी आप इसमें इजीली अप्लाई कर सकते हैं। फिर आ रहा है कंट्रोल रूम इंचार्ज की जॉब है जो कि पाँचवें स्केल की जॉब है। सत्रह सीट्स हैं, कराची के लिए नौ, हैदराबाद के लिए चार, सक्खर के लिए चार। अगर आपने कोई भी ग्रेजुएशन कंप्यूटर साइंस में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में किया हुआ है और अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेशन है लेन वेन मतलब कोई भी नेटवर्किंग का सर्टिफिकेट है और आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस भी है, बाईस से पैंतीस साल के दरमियान अगर आपकी एज है, तब भी आप इसमें इजीली अप्लाई कर सकते हैं। फिर आ रहा है हमारे पास ऑफिसर असिस्टेंट की जॉब है जो कि सत्रह जॉब्स हैं। दादू में एक, दादू गंबर के लिए एक, शहदाद कोट के लिए एक, सांगड़ के लिए दो, थर पारकर के लिए एक, उमर कोट के लिए एक। अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिंध के जितने भी सिटीज़ हैं ना, उन्होंने इसमें इन्होंने जॉब्स की अनाउंसमेंट की हुई है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम इसे नीचे कर लें, हमारे पास फिर आ रहा है यहाँ पे हमारे पास सीनियर क्लर्क के लिए जॉब है जो कि आठ नंबर ऑफ सीट्स है। कराची के लिए तीन, हैदराबाद के लिए एक, सक्खर के लिए एक, मीरपुर खास के लिए एक, शहीद बेनज़ीराबाद के एक, लाड़काना के लिए एक। आपने कोई भी ग्रेजुएशन में डी आई टी का होना चाहिए और डिप्लोमा वगैरह और कंप्यूटर स्किल्स आपको आनी चाहिए, दो साल का आपको इस, इस एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपको स्टेनोग्राफर टाइपिस्ट आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो अच्छी होनी चाहिए। बाईस से बत्तीस साल के दरमियान आपकी एज होनी चाहिए और सिंध का ही डोमिसाइल होना चाहिए आपके पास। फिर आ रहा है computer operator, data center, wireless operator की जॉब है जो, जो कि चौथे स्केल की जॉब है। कराची के लिए दस, हैदराबाद के लिए आठ है। ये मतलब यहाँ पे आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग होगी, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि कराची वाले अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए, हैदराबाद वाले नहीं है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग इन्होंने बताया हुआ, मैं आपको थोड़ा यहाँ से दिखा भी देता हूँ, याद देखें, ठीक है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग अभी और मैं आप, आप लोगों को कंफर्म बता दिया, ठीक है। यहाँ पे हम कहाँ थे जी, अगर आपने कोई भी ग्रेजुएशन किया हुआ है छः महीने का, अगर आपके पास सी आई टी का डिप्लोमा भी है और कंप्यूटर साइंस की डिग्री है आपके पास किसी भी इदारे से, तब भी आप इसमें इजीली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। फिर आ रहे हैं इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन की जॉब है जो कि चौथे स्केल की जॉब है। नंबर ऑफ पोजीशन फोर्टी नाइन है। इन्होंने एनीवेयर इन सिंध प्रोविंस में आपकी किसी भी जगह लग सकती है। अच्छा, अगर आपने कोई भी नर्सिंग या L H V province will be given diploma holder, जिनके पास डिप्लोमा होल्डर्स हेल्थ टेक्नीशियन का है या सर्जरिकल और एस्थेटिक या आईसीयू का है तो उसको प्रेफरेंस दी जाएगी। और आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए प्राइवेट सेक्टर या पब्लिक सेक्टर या हॉस्पिटल में, एम्बुलेंस सर्विस में, और बीस से पैंतीस साल जो आपकी एज होनी चाहिए। सिंध प्रोविंस वो सेम ही है, ठीक है। फिर आ रहा है फायर रेस्क्यू फायर फाइटर की जॉब है, जो कि चौथे स्केल की जॉब है। एक सौ बीस सीट्स हैं कराची के लिए पचास, हैदराबाद के लिए दस, शहीद बेनज़ीराबाद की पाँच, दादू की पाँच और शहदाद कोट की पाँच। <clears throat> इसके लिए अगर आपने कोई भी इंटरमीडिएट की हुई है प्री इंजीनियरिंग से तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और उसके साथ साथ अगर आपने कोई भी डिप्लोमा मैट्रिक के बाद किया हुआ है तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फिर हमारे पास यहाँ पे और मज़ीद आ रही हैं ये जॉब। फिर आ रहा है हमारे पास ड्राइविंग सुपरवाइज़र की जॉब है, जो कि हमारे पास पच्चीस सीट्स हैं कराची के लिए छः, दादू के लिए दो, दादू कंबर के लिए दो, शाहद को शहदाद कोट के लिए दो, सांगड़ के लिए दो, थरपारकर के लिए एक, उमर कोट के एक, घोटकी की एक, जैकबाबाद की दो, बदीन की दो, जामशोरो की दो, ठट्ठा की दो, शवाल की दो, शेखापुरा की दो, नौशहरा फ़िरोज़ की दो, ठीक है। इसके लिए भी अगर आपने कोई भी इंटरमीडिएट किया हुआ है रिकगनाइज्ड बोर्ड से और आपके पास हैविंग ड्राइविंग सर्टिफिकेट भी है और सी ड्राइविंग एक्सपर्टीज़ है अगर आपके पास, तब भी आप इसमें इजीली अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको स्विमिंग्स वगैरह आती है तब वो और अच्छी बात है। अठारह से पैंतीस साल आपकी एज होनी चाहिए। सिंध प्रोविंस वाले इसमें इजीली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ पोजीशंस की बात की जाए तो तीन सौ चौबीस जो है इन्होंने पोजीशंस की अनाउंसमेंट की है सिंध रेस्क्यू में। ये इनकी नंबर ऑफ डिपार्टमेंट्स में कहाँ कहाँ की प्लेस ऑफ पोस्टिंग होगी, आपके पास कितनी तालीम होनी चाहिए, ये हमने आप सबको भी डिटेल में बता दिया। अभी जो इंपॉर्टेंट इनकी चीज़ें अभी हम उनको भी गो थ्रू करके अप्लाई के प्रोसेस पे आगे फर्दर कैरी ऑन करते हैं, ठीक है। इंस्ट्रक्शंस फॉर द कैंडिडेट्स, आपने इस इंस्ट्रक्शंस को लास्ट में पढ़ लेना है। आप इमरजेंसी यूनिफॉर्म पर्सनल एक्सपर्टीज आप फिजिकल और मेंटली फिट होने चाहिए। Having upright character to undergo for the maintenance extreme challenge situation like accident वगैरह आपका नहीं होना चाहिए। कोई भी कोई भी आप में जो मतलब होती है हाइट फायर वगैरह आपकी हर एक चीज़ मेडिकली फिट होने चाहिए। आपने इस चीज़ को अच्छे तरीके से गो थ्रू कर लेना। अच्छा, यहाँ पे इन्होंने ये सी चीज़ लिखी हुई है, the selected candidates after final interview along with the call letter shall not be sent to the national service. ये आप अच्छा चार से छः महीने का आपको प्रोफेशनली हैंड ऑन ट्रेनिंग दिया जाएगा रेस्क्यू एक्सपर्टीज से। Final selection of the candidates shall be made after the completion of the successful training. अच्छा, तभी जब आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी ना, वो छः महीने के बाद जब आपकी ट्रेनिंग हो जाएगी ना, तब उसके बाद आपकी हो जाएगी, ठीक है। ये किस period during the training a fix harmony shall not be provided a department to the training according to the cadre. आप ये देख लीजिएगा इसे अच्छे तरीके से। अच्छा, पिक एंड अच्छा drop drop of candidates during any step of their selection shall shall send nowhere waiting candidate shall be called for the institute once again. ये ठीक है, आपने इसको भी पढ़ लेना है। यहाँ पे twenty five percent additional allowance दे दिया गया है यहाँ पे, मतलब आपको पच्चीस ट्वेंटी परसेंट जो है वजीफ़ा दिया जाएगा ओनली फीमेल्स को ड्यूरिंग ट्रेनिंग के लिए, ठीक है, उसके स्केल के हिसाब से।
Physically and medically screening process involve the process age relaxation इन्होंने आपको पहले ही दे दिया गया है। अच्छा, नंबर यहाँ पे आ रहा है फिजिकल स्क्रीनिंग होगा, आप सबसे पहले रनिंग होगी। रिक्वायरमेंट स्टैंडर्ड की बात की जाए तो मेल्स को वन माइल कंप्लीट करना होगा आठ मिनट में और वही फीमेल्स को वन माइल दस मिनट में कंप्लीट करना होगा। हाइट की बात की जाए तो आपकी जो हाइट है वो 5.4 होनी चाहिए फॉर मेल्स के लिए और फीमेल्स के लिए 5 पूरी होनी चाहिए। सिटअप्स एंड पुशअप्स जो है एक्सपर्ट मतलब ट्वेंटी फाइव मिनट्स में आपको ये लगानी होंगे सिटअप्स और पुशअप्स, जितनी आपको वो तादाद बोले फीमेल्स को नहीं लगानी होगी, सिर्फ मेल्स को ही लगानी होगी, मेल्स कैंडिडेट्स को। फिर आ रहा है chest for females for males are the cartridge should not be less than thirty three, जो आपकी चेस्ट उससे कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, मेडिकल स्क्रीनिंग नोट, यहाँ पर इस चीज़ को लाजमी पढ़ लेना है। Candidates having the physical demonstrative of the eye sight weak, जिनके आई साइट वगैरह वीक है और या driving L H V L T having a colour blinded B M I over thirty और having a hepatitis B and C H I V R P R B C I D are not be suitable for the work of the emergency service. इसका मतलब ये कि अगर आपकी जो आई साइट वगैरह वीक है और अगर आपके पास driving licence L T V H T V वगैरह का नहीं है और अगर आपको कलर ब्लाइंडनेस वगैरह भी होती है, जिसी को कलर वगैरह का इशू होता है आंखों में, या अगर आपकी बी एम आई के हिसाब से आपकी जो हाइट और वेट वगैरह बराबर नहीं है, तब आप सूटेबल नहीं हैं इन जॉब्स के लिए, ठीक है। All the test shall be perform by the demonstrative hospital and the laboratories for the which link shall be uploaded on, इनकी वेबसाइट पे पता चल जाएगा आपको, जो कि आपको जहाँ पे सारे टेस्ट वगैरह आपको करवाने होंगे ए टू जेड तक आपका मेडिकली या फिजिकली स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाएगा, वो आपको अपडेट मिलती जाएगी आगे, जो कि इनकी S F E R N P T S की वेबसाइट पे, जो कि अभी हम आपको इंशाल्लाह बताएंगे भी। यहाँ भी अभी अगर नीचे आ जाए तो इनकी और भी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, अभी हम उनको भी पढ़ लेते हैं। तो आपने वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना, मैं जानता हूँ कि ये वीडियो काफ़ी लेंदी भी हो सकती है। आपके पास सारे आपके ऑपरेशनल डॉक्यूमेंट्स वगैरह होने चाहिए, जो भी गवर्नमेंट सर्वेंट है वो प्रॉपर चैनल के थ्रू अप्लाई करेंगे। बाकी आपने इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से देख लेना। Only candidates fill the application fulfil, अच्छा इसके लिए आप, आपने सिर्फ ये आप देख लें, all the documents are the except provincial of the offer the, ये आप इस पॉइंट को देख लीजिएगा, मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। Written and the philosophy aptitude test of the application shall be held at the designated place after the physical fitness test mention on roll number, आप देख लीजिएगा ये आप। अच्छा, आपने जो अप्लाई करना है ना वो पीटीएस टेस्टिंग सर्विस की वेबसाइट के थ्रू ऑनलाइन या पोर्टल के थ्रू अप्लाई करना है कि अच्छा कैंडिडेट सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो मेन पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है। और अगर हम नीचे आ जाए तो हमारे पास यहाँ आ रहा है candidates qualify the written philosophy aptitude और physical skill test shall be only for eligible for the participation on the further requirement test. जो भी मेरे बहन भाई रिटन फिलोसफी एप्टीट्यूड और स्किल या फिजिकल या स्किल टेस्ट पास करेंगे उनका ही आगे प्रोसेस वगैरह चलेगा, ठीक है। बाकी आपने ये चीज़ें देख लेनी है। एज रिलैक्सेशन पहले और ऑलरेडी आपको दी गई है। लोकल रेजिडेंट Residence per C N I C will not be giving preference. ये नहीं कि आपके पास सी एन आई सी वगैरह है तो आप ये एरिया की तो आपको प्रेफरेंस वगैरह दी जाएगी, ऐसा नहीं है। ये सारा काम मेरिट पे होगा, इनका मतलब ये है। अच्छा, आपने जो कोई भी कॉन्टैक्ट वगैरह करना हो आपने H double T P contact dot P T S dot O R G की वेबसाइट पे करना है। अभी यहाँ पे आ रहे हैं हाउ टू अप्लाई, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी आपने यहाँ से बिल्कुल स्किप नहीं करना। अच्छा, आपने please download the application form and deposit slip from the P T S website. आपने W W dot P T S dot O R G dot government dot की पी के की वेबसाइट पर चले जाना है, वहाँ से आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म और डाउनलोड स्लिप कर लेनी है, जो कि अभी मैं आपको बताऊँगा। आपने जो भी एप्लीकेशन वगैरह फ़ी है वो अपने H B L या यू बी एल के थ्रू वगैरह पे कर सकते हैं प्रॉपरली। अच्छा, please send the fulfil application form. आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करेंगे जिस जिस जॉब के लिए आपने वो उसकी with with paid copy of the P T S deposit slip, जो फ़ी की चलान की स्लिप है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपने उसके साथ अपने तमाम P T S headquarter third floor Adeel plaza Afzal Haq road blue area Karachi, ये वाले एड्रेस पे आपने भेज देना, ठीक है। P T S shall not be held responsible for the late delivery application from the through post and courier. अगर आपकी एप्लीकेशन वगैरह लेट पहुंची तो इसमें पी टी एस का कोई कसूर नहीं होगा, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Application form incompletely filled up, अगर आपकी एप्लीकेशन फॉर्म इनकम्प्लीट होगी, अगर आपने चलान वगैरह पे नहीं किया होगा हैंड, अब वो आपकी जो एप्लीकेशन है वो इंटर नहीं की जाएगी, ठीक है। अच्छा, deposit amount is not refundable not transferable, ठीक है। अगर आपने किसी पोस्ट के लिए फ़ी वगैरह पे कर दी, ना ही वो किसी और पोस्ट के लिए ट्रांसफ़र हो सकेगी, ना ही वो आपको वापस मिलेगी। अच्छा, last date of the submission of application form, जो आपकी एप्लीकेशन है वो पी टी एस की एड्रेस पे पाँच चार दो हज़ार चौबीस, मतलब पाँच अप्रैल दो हज़ार चौबीस से पहले पहले आपकी जो एप्लीकेशन है वो वहाँ पे पहुँच जानी चाहिए, इन्होंने भी ये लिखा हुआ है। और ये इनका मुकम्मल एड्रेस है, यहाँ पे आप देख देख सकते हैं। तो ये इनकी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट थी जो कि हमने होपफुली आपको ए टू जेड तक starting to end from top to bottom अच्छे तरीके से हमने आप सबको एडवर्टाइजमेंट जो अच्छे तरीके से रीड करके बता दी है। अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके और इनकी जो एडवर्टाइजमेंट है वो अच्छे तरीके से भी रीड कर सकते हैं। और अप्लाई का प्रोसेस है इंशाल्लाह उसके लिए हम एक सेपरेट से वीडियो बनाएंगे ताकि ये आपका एडवर्टाइजमेंट का कॉन्सेप्ट ये अलग रहे और वो एप्लीकेशन फॉर्म का जो आपका कॉन्सेप्ट है वो अलग रहे, ताकि ये दोनों चीज़ें मिक्सअप ना हो, ठीक है। इंशाल्लाह वो एप्लीकेशन फॉर्म जिस तरीके से आपने फिलअप करना है, कहाँ से डाउनलोड करना है, उसकी भी हम आज ही आज की डेट में अभी इंशाल्लाह वीडियो बना के आप सबके साथ शेयर कर देंगे। तब तक इट्स हम्बल रिक्वेस्ट है, आपने हमारी ये वाली वीडियो को लाजमी अच्छे तरीके से वॉच कर लेना, ताकि जैसे हम वो वाली वीडियो अपलोड करें तो आप जल्द से जल्द एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो डाउनलोड करके आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो आप स्टार्ट कर दें। तो होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो अभी तक भी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक इजीली पहुंच सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपनी दुआओं में हमें बहुत ज़्यादा याद रखें। अल्लाह हाफिज़।